तो बच्चों, अध्याय संख्या चार की शुरुआत हो चुकी है, जिसका नाम है जलवायु। और बच्चों, भाग एक के अंतर्गत हमने पढ़ा कि भारत की जलवायु किस प्रकार से उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु के प्रकार की है। आज इस वीडियो के अंतर्गत हम जानेंगे जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में। जी हाँ बच्चों, किसी भी क्षेत्र की जलवायु या तो उष्ण हो सकती है या फिर शीतोष्ण या फिर शीत प्रकार की। तो बच्चों, बहुत सारे जलवायु के प्रकार होते हैं और उनको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं उन्हीं के बारे में आज हम समझने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों, ये जो भाग है ये भी थोड़ा सा कठिन है, लेकिन जैसे जैसे मैं बोलती जाती हूँ वैसे वैसे आप लिखते जाइए और यदि आप प्रत्येक शब्द को बहुत ध्यान से समझेंगे तो ये जो वीडियो है ये भी बहुत आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए। ठीक है बच्चों, तो उठा लेंगे आप अपना पेन, नोटबुक और बुक और साथ में रेडी रखेंगे पेंसिल भी और उसके साथ में भारत का राजनीतिक या फिर प्राकृतिक मानचित्र जो भी आपके पास में अवेलेबल हो आप उसे अपने पास रखिए और मेरे साथ साथ में बनाते रहिए उन स्थानों को जो मैं आपको इसमें बताती हूँ। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं हम कि जलवायु को नियंत्रित करने वाले छह प्रकार के कारक होते हैं। ठीक है, सबसे पहले अक्षांश, दूसरा है तुंगता। तुंगता को साधारण भाषा में बोलते हैं ऊंचाई। ठीक है बच्चों, इंग्लिश में इसे बोलते हैं एल्टीट्यूड। तीसरा है बच्चों वायुदाब एवं पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएं और उच्चावच लक्षण। तो बच्चों यहाँ पर ये सभी नाम आपको बहुत ही कठिन दिख रहे होंगे, लेकिन जैसे जैसे हम समझते जाएंगे ये सब नाम आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो शुरू करेंगे। जलवायु को नियंत्रित करने वाला जो पहला कारक है वो है अक्षांश। ठीक है बच्चों, तो अक्षांशों के आधार पर हम समझते हैं कि किस प्रकार से किसी भी क्षेत्र की जलवायु कैसी होती है। ठीक है बच्चों, हम जान चुके हैं, पिछले वीडियो में भी हमने इस प्रकार का एक डायग्राम बनाया था और समझा था कि अक्षांशों के आधार पर हमने ग्लोब पर बहुत सारे प्रकार के ताप कटिबंध बनाए हैं। ठीक है बच्चों, यदि हम देखें यहाँ पर हम पेन का कलर चेंज करते हैं। ठीक है बच्चों, ये है कर्क रेखा जो कि कहाँ पर स्थित है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। उसी प्रकार बच्चों साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर मकर रेखा स्थित है। ठीक है बच्चों, और इन दोनों के बीच में जो ताप कटिबंध है वो कौन सा है, उष्ण कटिबंध है। और बच्चों ऐसा क्यों होता है इसका भी कारण हम जान लेते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूर्य की जो किरणें हैं वो वर्ष भर लंबवत कहाँ पड़ती है, कर्क से मकर रेखा के बीच में पड़ती है। ठीक है बच्चों, तो साल भर सूर्य की किरणें साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में ही पड़ती है, जबकि अन्य स्थानों पर सूर्य की किरणें कैसे पड़ती है बच्चों, तिरछी पड़ती है। इसीलिए जो साढ़े कर्क रेखा से मकर रेखा का भाग है वो क्या कहलाता है, उष्ण कटिबंध कहलाता है। ठीक है ना बच्चों, और कर्क और मकर रेखाएं क्या है, अक्षांश रेखाएं हैं।
तो जैसे जैसे अक्षांश बदलते हैं वैसे वैसे वहाँ की जलवायु भी बदलती जाती है। ठीक है ना बच्चों, तो हम पढ़ क्या रहे हैं, हम यही तो पढ़ रहे हैं कि जलवायु को नियंत्रित करने वाले कारक कौन से हैं, और उसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं अक्षांश संबंधी कारक, किस कि, किस प्रकार से अक्षांशों के बदलते ही वहाँ की जलवायु भी बदल जाती है। ठीक है बच्चों, तो हम देख सकते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश तक उष्णकटिबंध है, यानी कि तापमान अधिक होता है। और बच्चों जैसे जैसे आप साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांशों से ध्रुवों की तरफ जाएंगे वैसे वैसे क्या होगा, तापमान कम होता जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर ये देखिए, ये है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के उत्तर का भाग है उत्तरी गोलार्ध, इसके नीचे का भाग होता है यानी कि दक्षिण का भाग कहलाता है दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है बच्चों, तो ये उत्तरी गोलार्ध है और ये दक्षिणी गोलार्ध है। और भूमध्य रेखा से जैसे जैसे आप ध्रुवों की तरफ जाएंगे वैसे वैसे तापमान कम होता जा रहा है। ठीक है, और उसी प्रकार दक्षिणी गोलार्ध में भी तापमान कम होता जा रहा है और हमारे जो कटिबंधों के नाम हैं वो भी बदलते जा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर था उष्ण कटिबंध, अब हो गया है शीतोष्ण, दक्षिणी गोलार्ध में भी शीतोष्ण कटिबंध है और फिर से उत्तरी गोलार्ध में शीत कटिबंध और दक्षिणी गोलार्ध में भी है शीत कटिबंध। ठीक है बच्चों, तो जैसे जैसे अक्षांश बदलते हैं वैसे वैसे जलवायु भी बदलती जाती है। ठीक है बच्चों, तो पहला कारण हमने समझ लिया है और अब हम इसके बारे में लिख लेते हैं। पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग अलग होती है। ठीक है बच्चों, पृथ्वी गोल भी है और पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर झुकी हुई भी है। ठीक है बच्चों, ये जिस प्रकार से आपको सीधी यहाँ पर दिखाई दे रही है वैसे सीधी नहीं है बल्कि हल्की सी झुकी हुई है और झुके हुए होने की वजह से केवल उष्ण कटिबंधों में ही सूर्य का जो प्रकाश होता है वो समुचित रूप से पहुंच पाता है, यानी कि लंबवत किरणें पड़ती है, जबकि अन्य क्षेत्रों में तिरछी किरणें पड़ती है। ठीक है बच्चों, तो लिखेंगे हम, इसके परिणाम स्वरूप विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर तापमान सामान्यतः घटता जाता है। ठीक है बच्चों, तो हमने क्या देखा कि जीरो डिग्री अक्षांश यानी कि विषुवत रेखा, और क्योंकि ये पूरे ग्लोब में होता है इसीलिए इसे हम विषुवत वृत्त कहते हैं। ठीक है, तो विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जाने पर तापमान घटता जाता है। देखते हैं बच्चों दूसरा कारण, जिसका नाम है तुंगता यानी कि ऊंचाई। जी हाँ बच्चों, जलवायु को प्रभावित करने वाला जो दूसरा कारक है वो है ऊंचाई। जैसे जैसे आप पर्वतों में ऊंचाई की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे क्या होगा बच्चों, तापमान कम होता जाता है। ठीक है बच्चों, तो जैसे जैसे ऊंचाई की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे तापमान कम होता है। और बच्चों आपने पढ़ा होगा कि वायुमंडल की विभिन्न परतें होती हैं और क्षोभ मंडल का जो क्षेत्र होता है उसमें जैसे जैसे ऊंचाई की तरफ जाते हैं वैसे वैसे तापमान कम होता जाता है। तो बच्चों लिखेंगे हम, जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है तो वायुमंडल की सघनता कम हो जाती है और तापमान घट जाता है, इसीलिए पहाड़ियाँ गर्मी के मौसम में भी ठंडी होती है। ठीक है बच्चों, एक बार हम यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं।
राजस्थान राज्य में सिरोही जिला है। ठीक है बच्चों, आपको याद होगा कि राजस्थान राज्य में कितने जिले हैं? तैंतीस जिले हैं और तैंतीस में से एक जिला है सिरोही, और सिरोही में स्थित है अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर, और उसी के निकटवर्ती क्षेत्र को हम माउंट आबू क्षेत्र भी कहते हैं। तो बच्चों, जब राजस्थान के अन्य क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो माउंट आबू में सामान्य मौसम होता है, यानी कि सुखद जलवायु वहाँ पर पाई जाती है। क्यों ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि वो ऊंचाई पर स्थित है। मान लीजिए हम गुरु शिखर की बात करें जो कि सत्रह सौ सत्ताईस मीटर ऊंचा है। ठीक है बच्चों, तो धरातल से ये बहुत ऊंचा हो गया, तो धरातल पर तो होगी गर्मी, जबकि सत्रह सौ सत्ताईस मीटर पर गुरु शिखर का जो तापमान होगा वो होगा कम। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि जैसे जैसे ऊंचाई की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे तापमान कम होता जाता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीसरा कारण, और वो है वायुदाब एवं पवन तंत्र। जी हाँ बच्चों, ये थोड़ा सा टिपिकल है आपके लिए, लेकिन आप इसको बहुत ध्यान से देखिए। तो बच्चों, हमने कटिबंधों के प्रकार पढ़े कि उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध और शीत कटिबंध। ठीक है बच्चों, तो ताप में और वायुदाब में गहरा संबंध होता है और बच्चों उसी के अनुसार पवनें भी चलती है। ठीक है, हमने अभी तक व्यापारिक पवनों के बारे में पढ़ा नहीं है, लेकिन हम शीघ्र ही पढ़ेंगे। बच्चों यहाँ पर आप सामान्य रूप से समझिए कि ये है उष्णकटिबंध। तो बच्चों उष्णकटिबंध में तापमान अधिक होता है तो वायुदाब कैसा होगा? कम होगा। ठीक है बच्चों, और इसी के परिणाम स्वरूप क्या होती है? पवनें चलती है और विविध प्रकार की पवनें हैं, जैसे कि व्यापारिक पवनें, पछुआ पवनें और ध्रुवीय पवनें। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ग्लोब के ऊपर हम यहाँ पर समझ रहे हैं वायुदाब और पवनों से संबंध, और हमने यहाँ देखा कि तापमान का और वायुदाब का विपरीत संबंध होता है। लेकिन बच्चों, पृथ्वी की गतिशीलता की वजह से वायुदाब का और तापमान का जो ये संबंध है वो भी उल्टा हो जाता है कई स्थानों पर। ठीक है बच्चों, जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि साठ डिग्री उत्तरी अक्षांश पर किस प्रकार का दाब पाया जाता है? निम्न दाब पाया जाता है, जबकि तापमान भी कैसा है? तापमान भी निम्न है और वायु दाब भी निम्न है। ठीक है बच्चों, तो हम देख सकते हैं कि पवनों की वजह से, पृथ्वी की परिभ्रमण गति की वजह से कई प्रकार से वायुदाब बदल जाता है और बहुत सारे प्रकार की पवनें चलती है जो उस क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करती है। ठीक है बच्चों, तो लिखेंगे हम, किसी भी क्षेत्र का वायुदाब एवं पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश और ऊंचाई पर निर्भर करता है। इस प्रकार यह तापमान एवं वर्षा के वितरण को भी प्रभावित करता है। जब पवनें सागर से होकर गुजरती है तो अपने साथ में आर्द्रता लेकर आती है और परिणाम स्वरूप वर्षा करती है, जबकि पवनें यदि स्थलीय खंड से आएंगी तो वर्षा नहीं करेगी। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे चौथा कारण, और वो है समुद्र से दूरी।
तो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस प्रकार से तिरुवनंतपुरम, जो कि केरल की राजधानी है, वहाँ पर गर्मियों में तापमान कितना रहता है? 22 डिग्री सेल्सियस। जबकि बच्चों, यदि हम बात करें उत्तर भारत में, तो उत्तर भारत के थार मरुस्थल में कितना तापमान होता है बच्चों? करीब करीब 50 डिग्री सेल्सियस तापमान होता है। ठीक है बच्चों, और केरल के तिरुवनंतपुरम में कितना होता है? 22 डिग्री होता है। बच्चों, देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है, समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है बच्चों, यहाँ पर विज्ञान का एक नियम है और वो ये है कि स्थल जल्दी से गर्म हो जाते हैं और जल्दी ही ठंडे हो जाते हैं, जबकि जलीय भाग देरी से गर्म होते हैं और देरी से ठंडे होते हैं। ठीक है बच्चों, यदि गर्मी की ऋतु में आप अपने छत के ऊपर एक बाल्टी पानी रखें और आप दो या तीन घंटे बाद जाकर उसे चेक करें तो आपको लगेगा कि पानी उतना गर्म नहीं हुआ है, जबकि आप फर्श पर जब हाथ रखेंगे तो आपका हाथ बहुत जलने की संभावना है। ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि स्थलखंड जल्दी गर्म हो जाता है और जलखंड जल्दी से गर्म नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम ये समझने का प्रयास करते हैं कि जो केरल या फिर ऐसे ही जो तटवर्ती इलाके होते हैं वो समुद्रों के किनारे स्थित हैं और समुद्रों में बहुत विशाल मात्रा में जल होता है और विशाल मात्रा में जो जल है वो देरी से गर्म होगा और देरी से ठंडा होगा। इसकी वजह से बच्चों जो तटीय क्षेत्र होते हैं वहाँ पर सम जलवायु पाई जाती है। ठीक है बच्चों, कौन सी जलवायु बोल रही हूँ मैं आपको? सम जलवायु बोलती हूँ। और जैसे जैसे आप आंतरिक भागों में बढ़ेंगे वैसे वैसे विषम जलवायु पाई पाई जाएगी। ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि वहाँ पर स्थल भाग ज़्यादा है और स्थल खंडों की क्या विशेषता है? जल्दी से गर्म होना और जल्दी से ठंडा हो जाना। ठीक है बच्चों, थार के मरुस्थल में दिन का तापमान है 50 डिग्री सेल्सियस और रात्रि का तापमान कितना हो जाता है? 15 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब समझ गए ना आप कि दिन में जल्दी ही गर्म हो जाते हैं और रात्रि में बहुत जल्दी ही ठंडे हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और लिख भी सकते हो कि किस प्रकार से समुद्र से जो दूरी होती है किसी भी क्षेत्र के तापमान को और जलवायु को प्रभावित करती है। समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है। ठीक है बच्चों, मैंने आपको बताया था ना, सम प्रभाव होता है। जो भाग समुद्रों के निकट क्षेत्र में स्थित होते हैं वहां पर जलवायु सम प्रकार की होती है। जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है ये प्रभाव कम होता जाता है। ठीक है बच्चों, तो जैसे जैसे हम आंतरिक भागों में बढ़ते हैं वैसे वैसे समुद्रों का जो ये समकारी प्रभाव है वो कम होता जा रहा है और लोग विषम मौसमी अवस्थाओं को महसूस करने लगते हैं। ठीक है बच्चों, इसे क्या कहते हैं? महाद्वीपीय अवस्था कहते हैं। गर्मी में बहुत अधिक गर्मी और सर्दी में बहुत अधिक ठंडा। ठीक है बच्चों, तो जो आंतरिक भाग होते हैं उनकी जलवायु कैसी होती है? महाद्वीपीय अवस्था के प्रकार की होती है, जबकि समुद्र के निकटवर्ती क्षेत्रों में समकारी प्रभाव पाया जाता है। ठीक है, अब देखेंगे हम अगला कारण जिसका नाम है महासागरीय धाराएं।
बच्चों, अब आप पूछेंगे कि महासागर में क्या धाराएं होती है? जी हाँ बच्चों, जिस प्रकार से धरातल पर नदियों के रूप में जल प्रवाहित होता है, उसी प्रकार सागरों में भी धाराओं के रूप में जल प्रवाहित होता है। ठीक है बच्चों, समुद्र वैसे तो जल का विशाल खंड होता है, लेकिन विभिन्न प्रकार की वायु धाराओं से प्रभावित होकर महासागरों में भी इस प्रकार से जल धाराएं चलने लगती है। और बच्चों, कुछ धाराएं गर्म होती है जिसे हम गर्म जलधारा कहते हैं, और कुछ धाराएं ठंडी होती हैं जिसे हम ठंडी जलधाराएं कहते हैं। और बच्चों, जिन क्षेत्रों से इनका उद्गम होता है उनकी प्रकृति इसी प्रकार की होती है। बच्चों, यदि हम बात करें गल्फ स्ट्रीम की, बच्चों थोड़ा सा आपके लिए टिपिकल हो सकता है, कोई बात नहीं, आप समझने का प्रयास करें। बच्चों, ये जो धारा है इसका नाम है गल्फ स्ट्रीम। और बच्चों, मूल रूप से इसका कलर किस प्रकार का था? इसका रंग है रेड कलर का। इसका मतलब क्या है कि ये गर्म जलधारा है। और बच्चों, जहाँ जहाँ पे भी आपको रेड कलर से धारा बनी हुई नजर आ रही है, इसका मतलब क्या है कि उनकी प्रकृति गर्म है। जबकि नीले कलर से बनी हुई जो धाराएं हैं, इनका मतलब है कि वो ठंडे प्रकार की जलधाराएं हैं। तो बच्चों, जब गर्म जलधारा किसी ठंडे क्षेत्र में पहुंच जाती है, यानी कि जहां का तापमान कम होता है, तो वहां पर ये किस प्रकार का प्रभाव डालेगी? वहां की जलवायु को वो सामान्य बना देती है, क्योंकि गर्म जलधारा वहां पहुंच जाएगी तो वहां का तापमान जो होगा वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। और बच्चों, इसके विपरीत यदि कोई ठंडी जलधारा, ठीक है बच्चों, यहाँ पर हम देख सकते हैं ये पेरू की जलधारा है। ठीक है बच्चों, ये जो पेरू की जलधारा है ये कहाँ से उत्पन्न होती है? ये उत्पन्न होती है ध्रुवीय क्षेत्रों से, और ध्रुवीय क्षेत्रों से उत्पन्न होने के कारण ये ठंडी होती है। और जब ये दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट पर पहुंचती है जब दिसंबर के माह में, तो बच्चों यहाँ पर बहुत गर्मी हो रही होती है। और जब पेरू की जलधारा यहाँ पहुंचती है तो क्या होता है, यहाँ का तापमान कम हो जाता है, क्योंकि जलधारा की प्रकृति कैसी है, ठंडी है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि गर्म जलधाराएं उस क्षेत्र के तापमान को बढ़ा देती है और ठंडी जलधाराएं किसी क्षेत्र के तापमान को कम कर देती है। ठीक है बच्चों, तो लिखेंगे हम इसके बारे में महासागरीय धाराएं। महासागरीय धाराएं समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए कोई भी तटीय क्षेत्र जहां गर्म या ठंडी जलधाराएं बहती है और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, तब वह तट गर्म या फिर ठंडा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बहुत सिंपल सी बात है। जब गर्म जलधारा किसी ठंडे क्षेत्र में पहुंच जाएगी तो वहां के तापमान को बढ़ा देगी, और जब कोई ठंडी जलधारा किसी गर्म क्षेत्र में पहुंच जाएगी तो वहां के तापमान को कम कर देगी। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला कारक जिसका नाम है उच्चावच लक्षण। तो बच्चों, उच्चावच का मतलब क्या होता है? उच्चावच का मतलब होता है विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियाँ, जैसे कि पर्वत, पठार, मैदान इत्यादि। ठीक है बच्चों, तो हम देख सकते हैं कि भारत का जो पश्चिमी घाट है, ठीक है बच्चों, याद आया आपको पश्चिमी घाट यानी कि सह्याद्री की पहाड़ियाँ। ये देखिए बच्चों, ये है पश्चिमी घाट।
और बच्चों हम देखते हैं कि दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले कहाँ टकराता है? बच्चों दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले टकराता है पश्चिमी घाट की पश्चिमी ढाल से। ठीक है बच्चों, यदि मैं यहाँ पर एक ढाल बना दूं और यहाँ पर हम दिशा बना देते हैं बच्चों, ये है पश्चिम दिशा और ये है पूर्व दिशा और ये है पश्चिमी घाट। तो जो पश्चिमी घाट का ये जो पश्चिमी ढाल है और ये है दक्षिण पश्चिमी मानसून की हवाएं। तो दक्षिण पश्चिम मानसून की हवाएं कहाँ टकराती है बच्चों? इस पश्चिमी ढाल से टकराती है। फलस्वरूप यहाँ पर बहुत अच्छी वर्षा होती है। बल्कि इसके विपरीत जो कि पूर्वी ढाल है बच्चों, यहाँ पर वर्षा कम होती है और इसे हम कहते हैं वृष्टि छाया क्षेत्र। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों ये जो हवाएं हैं सबसे पहले किससे टकरा रही है? पश्चिमी ढाल से टकराती है। ठीक है, तो हम यहाँ पर समझ सकते हैं बच्चों कि जो पश्चिमी घाट का जो पश्चिमी ढाल है यहाँ पर अधिक वर्षा क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर पश्चिमी घाट यानी कि पश्चिमी पहाड़ियाँ मौजूद है और पश्चिमी पहाड़ियों का जो पश्चिमी ढाल है वो सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे और बच्चों हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो अरावली श्रेणी है, अरावली श्रेणी भी एक उच्चावच का लक्षण है यानी कि पहाड़ी है। लेकिन बच्चों अरावली की ऊंचाई कम होने की वजह से जो मानसूनी पवनें होती है वो सीधे ही आगे बढ़ जाती है, यानी कि ये अवरोध उपस्थित नहीं करती है। बच्चों यदि अरावली पर्वत की ऊंचाई और अधिक होती तो राजस्थान में अच्छी वर्षा होती। ठीक है बच्चों, लेकिन अरावली पर्वतमाला की ऊंचाई कम होने की वजह से क्या होता है, जो मानसूनी पवनें होती है वो आगे बढ़ जाती है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि पश्चिमी घाट एक अवरोध के रूप में कार्य करते हैं, जबकि अरावली पर्वतमाला एक अवरोध के रूप में कार्य नहीं करती है। ठीक है बच्चों, तो लिखते हैं इसके बारे में। अंत में किसी स्थान की जलवायु को निर्धारित करने में उच्चावच की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ठीक है बच्चों, हमने उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पढ़ी थी, तब हमने देखा था कि हिमालय किस प्रकार से साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं के लिए एक अवरोधक का काम करता है और ठंडी हवाओं को भारत में आने से रोकता है। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार से दक्षिणी पश्चिमी मानसून के लिए अवरोधक का कार्य कौन करता है? पश्चिमी घाट करता है। लेकिन बच्चों हमने ये भी देखा कि पश्चिमी घाट का जो पश्चिमी ढाल है, ठीक है बच्चों, हम इसे पश्चिमी घाट मान लेते हैं। ठीक है, ये थ्री डी इमेज है एक पहाड़ की। तो बच्चों ये है पश्चिमी ढाल और ये है पूर्वी ढाल। तो बच्चों दक्षिणी पश्चिमी मानसून की जो सबसे पहली बारिश होगी वो कहाँ होगी? वो होती है पश्चिमी ढाल पर, जबकि पूर्वी ढाल पर इससे कम वर्षा होती है। ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि ये जो ढाल है वो पवनों के सामने है और ये जो ढाल है वो पवनों के सामने नहीं है। और बच्चों इस ढाल को हम क्या बोलते हैं? पवन विमुखी ढाल। ठीक है बच्चों, पवन विमुख ढाल बोलते हैं। और ये कौन सा ढाल होता है बच्चों? ये होता है पवनाभिमुखी ढाल। ठीक है, तो यहाँ पर अधिक वर्षा होती है और यहाँ पर कम वर्षा होती है, जिसकी वजह से ये कौन सा क्षेत्र बन जाता है? ये क्षेत्र बन जाता है वृष्टि छाया क्षेत्र। ठीक है बच्चों, तो आप ये जानते हैं कि ऐसे क्षेत्र जो पवनों के रास्ते में नहीं आते हैं वहाँ पर वृष्टि छाया क्षेत्र बन जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर एक ढाल की अपेक्षा दूसरे ढाल में कम वर्षा होती है। ठीक है बच्चों, लिखेंगे हम। ऊंचे पर्वत ठंडी अथवा गर्म वायु को अवरोधित करते हैं। यदि उनकी ऊंचाई इतनी हो कि वे वर्षा लाने वाली वायु के रास्तों को रोकने में सक्षम होते हैं तो ये उस क्षेत्र में वर्षा का कारण भी बन सकते हैं। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार जो अरावली पर्वतमाला है उसकी ऊंचाई अधिक नहीं होने की वजह से ये बादलों को रोकने में सहायक नहीं होती है और यहाँ पर वर्षा कम होती है। पर्वतों के पवन विमुख ढाल अपेक्षाकृत सूखे रहते हैं, जैसे कि पश्चिमी घाट का कौन सा ढाल? पूर्वी ढाल। ठीक है बच्चों, तो पूर्वी ढाल कैसा ढाल है? पूर्वी ढाल है अपेक्षाकृत सूखा, क्योंकि ये पवन विमुख है। ठीक है बच्चों, तो हमने क्या जान लिया है? हमने जाना आज जलवायु को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों के बारे में। ठीक है बच्चों, आप कक्षा 9th के विद्यार्थी हैं, लेकिन आप होनहार हैं और बुद्धिमान हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको ये ज़रूर आ जाएगा। तो बच्चों, मिलेंगे हम अगले भाग में, तब तक पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए E-kaksha के साथ। Thank you.